अरे राहूल आगे से अर्जो डिरेक्टर के आगे से अर्जो मेरे तुम तो बिल्कुल बीच रास्ते को बंद करके रास्ते के बिल्कुल बीच में चलने हूँ ये कोई बात नहीं हूई और ये सर पे एक बोरा रखके कहां ले जा रहे हूँ तुम पताओ तो कहां जा रहे मैं भी तो चलूँगा इस रोड पे और मैं अपने सर पे धान का एक बोरा भर के मंडी में बेजने के लिए ले जा रहा हूँ सहर में लेंगे राहूल मंडी तो कापी दूर है यहां से 20 किलो मीटर दूर है क्या पैदली लेके जाओगे अनाज यह देखो ट्रक्टर में मैं अनाज भर के मैं भी मंडी में अनाज बेजने के लिए ले जा रहा हूँ इस अनाज की एक बोरी को अपनी ट्रॉली पे पीछे रग लो और मेरे ट्रक्टर पे आगे बैठ जाओ आजाओ मैं तुम्हें मंडी पहुचा दिता हूँ मौती जी बहुत बहुत धन्यबाद आपका जो आपने इतनी बड़ी दरिया दिली दिखाई राओल इसमें दरिया दिली की क्या बात है फिरी में मैं तुमारा अनाज का बोरा मंडी में थोड़ी ले जाओंगा इसको मंडी में पहुचाने के लिए मैं पूरे 50 रुपे के लिए कह रहे हैं तो मैंने सोचा आप फिरी में यह अनाज का बोरा मंटी में पहुचाओगे लेकिन आप तो पैसे मांग रहे हो यह कोई बात नहीं हुई मोधी जी अनाज का बोरा तो मेरे भी पास है यह देखो एक अनाज का बोरा अपनी ट्रॉली पे रख लो और सही भाड़ा ले लेना योगी जी सही बाला क्या लेने ना मैं राहूल से अभी 50 उर्पे में एक बोरा अनाज मंडी में पहुचाने के लिए मांग रहा था तुम 40 उर्पे दे ना अपने इस अनाज के बोरे को मेरी ट्रक्टर की ट्रॉली पे रख दो और ट्रक्टर पे आगे आगे बैठ जाओ मुधी जी ना आपकी ना मेरी बीच के पैसे 40 उर्पे आप मांग रहे हो तो 20 उर्पे ले लो मुझसे चलो ठीक है योगी जी रख लो अपने अनाज के बोरे को मेरे ट्रक्टर की ट्रॉली पे और 20 उर्पे दे दे ना लेकिन मुधी जी ये तो गई बात नहीं हुई आप मुझसे अनाज के बोरे को मंडी पहुचाने के लिए 50 उर्पे मांग रहे थे और योगी जी के अनाज के बोरे को आप सिर्फ 20 उर्पे में मंडी में पहुचा रहे हो राहूल तुम कम से कम मुझसे बात तो करते सोधा बाजी तो करते क्या अब तब मैं तुमारा अनाज का बोरा भी सस्ते में पहुचा देता तुम तो ले जाने के लिए तयार ही नहीं हो मेरे ट्रक्टर की ट्रॉली भी अपना अनाज का बोरा तो मैं क्या करूँ और भाई लोगो वीडियो को लेकर चैनल को सब्सक्राइब करो